गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं Kamlesh Gangwar आपकी हिंदी अध्यापिका। आज हम सभी अध्याय पाँच, जिसका नाम है संज्ञा के विकार। इसके हम दो टॉपिक पहले पढ़ चुके थे और अब हमारा तीसरा टॉपिक है कारक। आज हम कारक के बारे में पढ़ेंगे और कारक को समझेंगे। तो सबसे पहले हम कारक की परिभाषा समझते हैं। संज्ञा या सर्वनाम का क्रिया के साथ संबंध प्रकट करने वाले शब्द कारक कहलाते हैं। मतलब ऐसे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम का संबंध क्रिया के साथ प्रकट करते हैं, कारक कहलाते हैं। जैसे, माँ बेटे को खीर खिलाती है। माँ बेटे को क्या खिलाती है? खीर। तो यहाँ पर संबंध क्या है? को हमारा। पेड़ से चिड़िया उड़ गई। पेड़ और चिड़िया के बीच कौन संबंध दिखाता है हमारा? से। अगर हम इन कारक चिन्हों का प्रयोग ना करें तो हमारे सारे वाक्य में सारे के सारे शब्द जो होते हैं सार्थक हैं, लेकिन फिर भी हमारा वाक्य अधूरा लगेगा, हमें समझ में नहीं आएगा। जैसे कि माँ बेटे खीर खिलाती है, पेड़ चिड़िया उड़ गई। आपको ये क्या सेंटेंस सारे के सारे अधूरे लग लग रहे हैं, लेकिन जब हम इनमें कारक चिन्हों का प्रयोग करते हैं तो ये पूर्ण हो जाते हैं। अब कारक के प्रकार, कारक के कितने प्रकार होते हैं या कितने भेद होते हैं? तो कारक के आठ प्रकार या आठ भेद होते हैं। पहला हमारा है, और ये जो कारक है इनके चिन्ह होते हैं, कारक चिन्ह। कारक चिन्ह को ही हम परसर्ग या विभक्तियाँ भी कहते हैं। नंबर एक, कर्ता। कर्ता का चिन्ह क्या होता है? ने, जैसे कि राम ने खाना खाया। नंबर दो, कर्म। कर्म कर्म का चिन्ह क्या होता है? को, जैसे कि अमन ने राम को पीटा। किसे पीटा? राम को। नंबर तीन, करण। अब करण का चिन्ह हमारा क्या होता है? से या के द्वारा। किसी भी चीज़ से हम या जिस माध्यम से काम करते हैं वो हमारा करण कारक होता है। जैसे कि मैं पेंसिल से लिखती हूँ। अब हमारा चौथा है संप्रदान। संप्रदान क्या होता है? संप्रदान का चिन्ह का, को या के लिए। जैसे पिताजी राम के लिए फल लाए या पिताजी ने राम को दस रुपए दिए। ये हमारा कौन सा है? संप्रदान। अब हमारा है पांचवा अपादान कारक। अपादान कारक का चिन्ह होता है से या अलग होने पर। जब कोई चीज़ दूसरे से अलग होती है वहाँ पर अपादान कारक होता है, जैसे कि पेड़ से पत्ते गिरते हैं। अब हमारा छठा है संबंध। संबंध कारक का चिन्ह होता है का, की, के, नानी, ने, रारी, रे। जैसे कि रोहन की किताब खो गई। अब हमारा सातवां है अधिकरण कारक। अधिकरण कारक का चिन्ह होता है में या पर, जैसे कि बच्चे नदी में तैर रहे हैं। अब हमारा अंतिम आठवां कारक होता है संबोधन। संबोधन का चिन्ह होता है हे, अरे, ओ या उफ, ये चिन्ह होते हैं।
अब हमारा सबसे पहला हमारा कारक था कर्ता कारक। अब कर्ता कारक को कैसे पहचानेंगे? क्रिया को करने वाले को कर्ता कहते हैं। मतलब जो भी काम करता है, जो उसमें मेन होता है, वो हमारा कर्ता कहलाता है। जैसे कि राम ने खाना खाया, बच्चा दूध पीता है। कभी कभी क्या होता है, ने हमारा छुपा होता है वाक्य में, लेकिन फिर भी वहाँ पर क्या होता है, कर्ता कारक ही होता है। जैसे कि बच्चे ने दूध पिया, यहाँ पर ने नहीं लिखा है, फिर भी हम इसमें क्या कहेंगे, इसमें कर्ता ही मेन है, तो यहाँ पर हमारा प्रथम कारक ही आएगा। नंबर दूसरा है हमारा कर्म कारक। कर्म कारक जिस पर कर्ता की क्रिया का फल पड़े उसे कर्म कारक कहते हैं। मतलब कार्य तो हम करते हैं लेकिन उसका फल दूसरे पर पड़े। जैसे कि माँ खाना बनाती है तो खाना बनाती है लेकिन फल किस पे कि खाना बन रहा है। अध्यापक छात्र को पढ़ाते हैं तो अध्यापक किसे पढ़ाते हैं? छात्र को, तो उसका फल किस पे पड़ रहा है? छात्र पर। तीसरा हमारा है करण कारक। करण कारक कर्ता जिसकी सहायता से काम करता है उसे करण कारक कहते हैं। जैसे कि पिताजी ने कलम से लिखते हैं, बच्चा गेंद से खेलता है, मतलब किसी माध्यम से हम काम कर रहे हैं तो पिताजी किससे लिखते हैं? कलम से। अब हमारा चौथा कारक है संप्रदान कारक। जिसके लिए कार्य किया जाए उसे संप्रदान कारक कहते हैं। जैसे मैंने माँ के लिए साड़ी खरीदी, मैंने किसके लिए साड़ी खरीदी? माँ के लिए। भाई ने बहन को उपहार दिया, भाई ने किसे उपहार दिया? बहन को। तो यहाँ पर क्या होगा हमारा? संप्रदान कारक होगा। अब पांचवा हमारा है अपादान कारक। अपादान कारक संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जिससे अलग होने का बोध हो। मतलब कोई चीज जब एक चीज से अलग होती है वहां पर क्या होता है हमारा संप्रदान कारक कहलाता है। जैसे कि पेड़ से पत्ता गिरा, मेज से पुस्तक गिरी, तो यहाँ पर क्या होगा हमारा अपादान कारक होगा। अब हमारा छठा है संबंध कारक। संबंध कारक संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से किसी एक वस्तु या व्यक्ति का संबंध दूसरी वस्तु के साथ जाना जाता है उसे क्या कहते हैं? संबंध कारक कहते हैं। जैसे नंदिनी के पापा, अब नंदिनी और पापा इन दोनों का संबंध बता रहे हैं कि नंदिनी के पापा। रमन की कमीज, अब रमन और कमीज दोनों के बीच की संबंध बता रहे तो ऐसे कारक क्या कहलाते हैं हमारे? संबंध कारक कहलाते हैं। अब हमारा सातवां कारक है अधिकरण कारक। अधिकरण कारक क्रिया के आधार को बताने वाला संज्ञा का रूप अधिकरण कारक कहलाता है। जैसे कि टोकरी में फल रखे हैं, अब फल कहाँ रखे हैं हमारे? फल और टोकरी का संबंध क्या है? में। मेज पर कंप्यूटर है और मेज और कंप्यूटर का संबंध क्या है? पर। तो यहाँ पर क्या होगा हमारा? अधिकरण कारक। संबोधन कारक अंतिम और आठवां कारक, इसका हमारा क्या है कि संज्ञा के जिस रूप से किसी को पुकारने या सावधान करने का बोध होता है उसे संबोधन कारक कहते हैं। और इसके चिन्ह क्या होते हैं? हे, अरे, उफ। अब जैसे कि अरे भाई मेरी बात सुनो, तो अरे भाई, तो यहाँ पर क्या कोई किसी को संबोधित कर रहा है, संबोधन कर रहा है, तो ये क्या कहलाएगा हमारा? संबोधन कारक कहलाएगा। धन्यवाद।